Welcome back friends, ये हमारी video number 29 python programming series के लिए। और इस सीरीज़ की प्रीवियस कुछ वीडियोस में हमने डिस्कस किया था फंक्शंस को, और इस वीडियो से अब हम स्टार्ट करने वाले हैं file handling को। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो पूरी जो Playlist है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और इस वीडियो से अब हम समझने वाले हैं file handling को। और यहाँ पे file handling का मेन पर्पस होता है कि हमारा जो डेटा है उसको अब हम परमानेंटली फाइल्स के अंदर स्टोर भी कर पाएंगे। तो यहाँ पे जितनी भी फाइल्स हैं Python के अंदर अलग-अलग फाइल्स में हम डेटा को स्टोर कर सकते हैं। जैसे आपकी टेक्स्ट फाइल है, बाइनरी फाइल है या सीएसवी फाइल है। तो इनकी इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को हम यहाँ पे समझने वाले हैं। Then इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को हम यहाँ पे प्रैक्टिकली भी देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। टॉपिक इस वीडियो के लिए हमारा है file handling, या सिंपली इसको हम डेटा file handling भी कहते हैं। File handling, तो file handling का मेन यहाँ पे पर्पस होता है डेटा को परमानेंटली बैकएंड पे आपका स्टोर करना, ताकि ज़रूरत पड़ने पर हम डेटा को एक्सेस कर सकें। और अगर आपका एग्जिस्टिंग कोई डेटा है तो उसको भी हम अपने प्रोग्राम के अंदर इंपोर्ट कर सकते हैं, उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि एक लॉन्ग टर्म, एक लॉन्ग टर्म के लिए डेटा हमारे पास होगा और उसको जब चाहें हम एक्सेस कर सकते हैं अपने प्रोग्राम्स के थ्रू। तो Python बेसिकली आपका तीन तरीके की फाइल को यहाँ पे सपोर्ट करता है। एक तो आपका टेक्स्ट फाइल है, दूसरा आपका बाइनरी फाइल है और तीसरा आपका यहाँ पे सीएसवी फाइल है। तो पहले हम यहाँ पे टेक्स्ट फाइल को ही समझने वाले हैं। अब देखिए तीनों में यहाँ पे डिफरेंस, मेन डिफरेंस जो आता है वो आता है डेटा किस तरीके से स्टोर होगा। जैसे आपका जो टेक्स्ट फाइल है इसमें प्लेन टेक्स्ट के अंदर आपका डेटा जो है स्टोर होता है, यानी कि स्ट्रिंग के फॉर्म में यहाँ पे डेटा स्टोर होगा। इसमें हम बेसिकली बोल सकते हैं कि जो आस्काई कोड है या आपका यूनिकोड है या सिंपल स्ट्रिंग है, आपका इस फॉर्म में यहाँ पे डेटा स्टोर होता है। इसके अलावा जो बाइनरी फाइल है इसमें आपका as it is data store होगा, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे खुद ऑपरेट करता है एंड मशीन फॉर्म में या आपका बाइनरी फॉर्म में डायरेक्टली आपका जो डेटा है वो स्टोर होता है। तो यहाँ पे आपका मशीन लैंग्वेज या बाइनरी फॉर्म में आपका डेटा जो है स्टोर होगा। और यहाँ पे भी आपका जो डेटा है ये प्लेन टेक्स्ट के फॉर्म में ही स्टोर होता है। और यहाँ पे अगर तीनों को अगर हम देखें तो जो टेक्स्ट फाइल है इसमें ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में डेटा होगा, यानी कि आप जब बैक एंड पे डेटा को स्टोर करेंगे तो आप उसको डायरेक्टली ओपन करके एक नॉर्मल फाइल की तरह ओपन करके पढ़ भी सकते हैं। तो यहाँ पे ये ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में होता है और ये ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में नहीं होता है। ह्यूमन रीडेबल ये जो है नहीं है। और यहाँ पे जो है ये भी ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में होगा, लेकिन इस यहाँ पे जो डेटा है सीएसवी फाइल में, या इसको हम कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ फाइल कहते हैं। जब हम डेटा को कॉमा से सेपरेट करेंगे और आगे आप देखेंगे कि कॉमा की जगह कुछ और भी सिंबल हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो डेटा है ये टेबुलर फॉर्म में स्टोर होता है, यानी कि रो एंड कॉलम के फॉर्म में। तो जब भी डेटा आपका टेबुलर फॉर्म में स्टोर होगा तो हमको काफ़ी आसानी होती है। जब हम हमारे पास कोई डेटाबेस है तो डेटाबेसेस में जो, तो आपका जो डेटा है वो टेबुलर फॉर्म में स्टोर होता है। तो डेटा को एक्सेस करने के लिए या डेटा को स्टोर करने के लिए टेबल, टेबुलर फॉर्म में, ताकि डेटाबेसेस में उनका यूज़ हो सके, हम सीएसवी फाइल या कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ फाइल का इस्तेमाल करते हैं।
अब यहाँ पे अगर एग्जीक्यूशन की बात करें तो यहाँ पे जो एग्जीक्यूशन होता है वो स्लो होता है, यहाँ पे भी जो एग्जीक्यूशन है वो स्लो है, लेकिन यहाँ पे as it is data store होता है तो यहाँ पे जो डेटा है वो फास्ट स्टोर होता है, या यहाँ पे जो इसका एग्जीक्यूशन टाइम है वो काफ़ी फास्ट होता है कंपेयर टू आपका सी एस वी और टेक्स्ट फाइल। और अगर इनका हम एक्सटेंशन यहाँ पे देखें तो टेक्स्ट फाइल का तो सिंपल है, डॉट टी एक्स टी इसका एक्सटेंशन है, और बाइनरी लैंग्वेज का डॉट आपका डी ए टी भी हम यूज़ करते हैं, डॉट बी I N भी हम यूज़ करते हैं बाइनरी, और सी एस वी फाइल के लिए डॉट सी एस वी हम यूज़ करेंगे। तो I hope आपको एक ओवरव्यू यहाँ पे समझ में आया होगा कि आने वाली कुछ वीडियोस में हम कौन-कौन से टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले इस वीडियो से अब हम देखते हैं कि आपका टेक्स्ट फाइल में हम डेटा को किस तरीके से लिखते हैं, यानी कि राइटिंग ऑपरेशन हम समझेंगे आपका टेक्स्ट फाइल के अंदर।
तो अब देखिए दोनों ही
फंक्शंस को हम यहाँ पे समझते हैं। तो पहला हमारा फंक्शन है राइट फंक्शन। तो राइट फंक्शन एक सिंगल स्ट्रिंग के फॉर्म में डेटा को यहाँ पे स्टोर करता है। तो फाइल को हम ओपन कर लेते हैं, p equals to open या कोई भी file handler equals to open. File का नाम हम दे देते हैं today dot T X T and साथ ही में आपका राइट मोड। तो सबसे पहले अगर आप नॉर्मली डेटा लिखना चाहें तो इसका जो सिंटेक्स है वो है आपका फाइल हैंडलर, यानी कि पी हमने यहाँ पे लिया है, देन आपका डॉट राइट एंड यहाँ पे स्ट्रिंग के फॉर्म में कोई भी डेटा। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे हेलो लिख दिया, तो ये सिंपल सा है, ये आपका फाइल में स्टोर होगा। इसके अलावा मैं यहाँ पे अगर आपका डेटा लिखना चाहूँ किसी वेरिएबल की मदद से, मैंने लिख दिया टुडे is great and इसको भी अगर हमने फाइल में लिखना है तो मैं लिखता हूँ p dot write and simply मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टी एंड आपका पी डॉट क्लोज। तो सिंपल सा है, हमने ये डेटा फाइल में लिखा तो किस तरीके से आया होगा। बैकएंड पे आप देखेंगे आपकी एक टेक्स्ट फाइल जनरेट हुई होगी जिसका नाम हमने दिया है today dot T X T and इसमें आपका जो पहला डेटा है ये है हेलो एंड इसी के आगे आपका आ जाएगा टुडे is great. तो यहाँ पे लाइन बाय लाइन नहीं आता क्योंकि ये प्लेन टेक्स्ट के फॉर्म में डेटा को स्टोर करता है। तो अगर आप डिजायर्ड फॉर्म में देना चाहें तो पूरी फॉर्मेटिंग या एडिटिंग आपको यहीं पे करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए मैं यहाँ इसके बाद में यहाँ पे अगर स्लैश एन लिखता हूँ, देन आपका क्या होगा, यहाँ पे स्लैश एन अपना जो कमांड है वो यहाँ पे देगा एंड इसके बाद देन ये नेक्स्ट लाइन में आएगा, यानी कि टुडे इज ग्रेट. तो कोई भी आपका डेटा है उसको आप बैकएंड पे डायरेक्टली इस तरीके से स्टोर कर सकते हैं। तो आई होप आपको बेसिकली राइट फंक्शन यहाँ पे आया होगा। अभी इसको हम ज़्यादा और अच्छे से प्रैक्टिकली समझने वाले हैं। तो नेक्स्ट हमारा फंक्शन जो है वो है राइट लाइंस, आपका राइट लाइंस। तो देखिए डिफरेंस यहाँ पे सेम आपको शायद नजर आ रहा होगा। जो राइट फंक्शन है वो एक ही लाइन को यहाँ पे लिखता है, लेकिन जो राइट लाइंस है ये मल्टीपल लाइंस को आपका लिखेगा। तो यहाँ पे हमने एक स्ट्रिंग ली, यहाँ पे भी हम बहुत सारी स्ट्रिंग्स लेंगे, लेकिन उन स्ट्रिंग्स को हम एक लिस्ट के अंदर डाल देते हैं, यानी कि स्ट्रिंग की हम लिस्ट लेंगे तो उसके फॉर्म में आपका डेटा जो है स्टोर होता है। तो सिंपल है, यहाँ पे भी अगर हम फाइल को ओपन करें, p equals to open and then हमारी फाइल हम ले लेते हैं today dot T X T and then हम इसको लिख देते हैं आपका राइट मोड में एंड यहाँ पे हम लिखते हैं for example p dot write lines राइट लाइंस। तो इसमें लिस्ट के फॉर्म में पहले मान लीजिए हमने करण यहाँ पे लिख दिया स्लैश एन एंड इसके अलावा हम दिया यहाँ पे लिख देते हैं मान लीजिए slash N and so on. तो हमने दो बार यहाँ पे डेटा को लिखा है पी डॉट क्लोज एंड हमारी ये फाइल जो है कंप्लीट हो गई। तो यहाँ पे देखिए अगर हम इस फाइल को चलाएंगे, अब मान लीजिए आपने पहले इस, अ, कोड को चलाया देन इस कोड को चलाया, तो क्या होगा, पहले आपका ये कोड चलेगा, रिजल्ट क्या आएगा, लेकिन जैसे आप इस कोड को अगर उसी प्रोग्राम में रन करते हैं तो ये राइट मोड है तो ये डेटा पूरा डिलीट हो जाएगा एंड आपका जो डेटा आएगा करण एंड दिया यहाँ पे अलग-अलग लाइंस में आएंगे। और अगर आप चाहते हैं ये डेटा भी इसमें परमानेंटली स्टोर हो जाए और ये भी डिलीट ना हो, तो सिंपल सा आपने क्या करना है, राइट मोड की जगह आप यहाँ पे अपेंड मोड कर देंगे। तो क्या होगा, अपेंड मोड से आपका जो करण है वो इस लाइन में आएगा, देन आपका यहाँ पे स्लैश एन है, सॉरी करण यहाँ पे नहीं आने वाला क्योंकि टुडे इज ग्रेट है एंड इसके जस्ट आगे ही आपका करण आने वाला है। अगर, अगर आप यहाँ पे इसके पहले स्लैश एन यूज़ करें या यहाँ पे आप स्लैश एन यूज़ करें देन आपको इस फॉर्मेट में मिलेगा क्योंकि एक नई लाइन में आएगा। तो करण है, देन हमने दिया यहाँ पे लिख दिया एंड देन आपका कर्सर जो है वो यहाँ पे आएगा क्योंकि हमने यहाँ पे स्लैश एन लिखा हुआ है। तो आई होप आपको टेक्स्ट फाइल में नॉर्मली टेक्स्ट को किस तरीके से लिखा जाता है परमानेंटली आप स्टोर कर सकते हैं और बैकएंड पे आप इसको ओपन भी कर सकते हैं। तो बेसिकली दो फंक्शन है, राइट एंड राइट लाइंस। अगर आपको सिंगल लाइन में अगर अपने डेटा को स्टोर करना है स्ट्रिंग के फॉर्म में तो राइट आप लिखेंगे, और अगर आपने मल्टीपल लाइन्स एक साथ लिखनी है तो आप राइट लाइन्स का यूज करेंगे। तो आई होप आपको बेसिक स्ट्रक्चर यहाँ पे समझ में आया होगा। तो इसका आप स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं। तो इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को चलिए अब हम प्रैक्टिकली सिस्टम पे भी करके देखते हैं।
तो अब देखिए कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पे समझा, तो प्रैक्टिकली अब हम देखते हैं कि हम राइटिंग ऑपरेशन किस तरीके से परफॉर्म करते हैं आपका टेक्स्ट फाइल के अंदर। तो टेक्स्ट फाइल को सबसे पहले हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे। हमने एक फाइल हैंडलर यहाँ पे लिया और ओपन फंक्शन की मदद से मान लीजिए फाइल का नाम हम रख देते हैं टुडे डॉट टी एक्स टी, जो कि इसका एक्सटेंशन होगा, एंड देन हम यहाँ पे देंगे राइटिंग मोड में। तो ये सिंपल इस स्टेटमेंट से हमारी जो फाइल है वो ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगी। और अभी जो मेरी मेन फाइल है ये यहाँ पे आपका डेस्कटॉप पे सेव है, तो जो टेक्स्ट फाइल हम यहाँ पे सेव कर रहे हैं वो भी आपका डेस्कटॉप पे ही सेव होगी। देखिए अभी मैंने प्रोग्राम को यहाँ पे रन नहीं किया है, डेस्कटॉप पे ऑलरेडी मेरी एक फाइल यहाँ पे है जो पाइथन की फाइल है और यहाँ पे हमने इसको एग्जीक्यूट नहीं किया है। तो जैसे ही इसको हम यहाँ पे एग्जीक्यूट करते हैं, देखिए एग्जीक्यूशन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। तो जो आपकी फाइल है वो बैक एंड पे आपको डेस्कटॉप पे ही मिलेगी। देखिए टुडे नाम की एक नई फाइल ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपकी क्रिएट हो गई है। तो इस फाइल में अब हम यहाँ पे लिखना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे राइट जो आपका फंक्शन है पी डॉट राइट, डायरेक्टली इसकी मदद से हम यहाँ पे लिखेंगे। तो मान लीजिए पहली स्ट्रिंग जो हम यहाँ पे लिखने वाले हैं वो है टुडे इज़ ग्रेट। तो टुडे इज़ ग्रेट हमने यहाँ पे लिख दिया, इसको हमने क्लोज भी कर दिया एंड साथ ही में हमारी जो फाइल है अगर हम ओपन से इसको ओपन करते हैं तो हमको इसको क्लोज फंक्शन से क्लोज भी करना पड़ता है। तो इसको हम एग्जीक्यूट करके देखते हैं। देखिए सिंपल सा है, हमारी फाइल जो है एग्जीक्यूट हो गई है। तो बैक एंड पे डेस्कटॉप पे अपनी फाइल को ओपन करके हम देखते हैं तो देखिए सिंपल सा है, टुडे इज़ ग्रेट लिखा हुआ हमको यहाँ पे मिलता है। अब यहाँ पे आपका सिंपल सा है, अगर हम यहाँ पे इसकी जगह कुछ और लिखते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पे लिख दिया ग्रेट डे, तो ऑलरेडी जो एग्जिस्ट करता है डेटा फाइल के अंदर वो यहाँ पे डिलीट हो जाएगा और जो नया डेटा है वो इसमें ऐड ऑन हो जाता है। तो देखिए सिंपल सा है, हमने इसको यहाँ पे एग्जीक्यूट किया तो बैक एंड पे हमने टुडे is great day यहाँ पे लिखा था, तो उसकी जगह केवल यहाँ पे हमारा ग्रेट डे आ जाता है। तो देखिए सिंपल सा है। तो ये है आपका राइटिंग मोड, यानी कि अगर इस मोड में अगर ऑलरेडी आपकी एक फाइल है तो उसका सारा डेटा जो है वो डिलीट हो जाता है और नया डेटा उसमें जो है वो स्टोर होगा। तो अगर यहाँ पे इसकी जगह हम चेंज करके अपेंड मोड लिखें और हमने ग्रेट डे ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया है, ग्रेट डे इज़ टुडे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो अब देखिए दोनों ही जो डेटा है ऑलरेडी जो पहले इसमें डेटा था और जो अभी हमने इसमें डेटा स्टोर किया है, दोनों ही अब आप इसको आपको इस फाइल में मिलने वाले हैं। तो देखिए great day and great day is today दोनों ही हमको यहाँ पे डेटा मिला है। तो I hope basic आपको यहाँ पे समझ में आया होगा कैसे हम स्टोर करते हैं। तो अब मान लीजिए हम यहाँ पे कुछ नेम्स यहाँ पे आपका फाइल में स्टोर करेंगे, तो एन इक्वल्स टू मैं एक नेम यहाँ पे ले लेता हूँ, फॉर एग्जांपल करण, और मैं चाहता हूँ कि हर एक मेरा जो डेटा है वो यहाँ पे अलग अलग लाइन में आए, तो इसके लिए मैं स्लैश एन भी यहाँ पे लिखता हूँ। तो इसको हम लिख देते हैं पी डॉट राइट की मदद से, यानी कि फाइल हैंडलर डॉट राइट और डेटा है हमारा एन के अंदर। तो सिंपल सा है। इसके अलावा दूसरा जो हमारा फंक्शन था वो था आपका राइट लाइन से फंक्शन। अभी तो हमने देखा सिंगल लाइन अगर स्ट्रिंग के फॉर्म में हमें लिखना है तो राइट फंक्शन है, और अगर हमको मल्टीपल लाइंस यहाँ पे लिखनी है या एक साथ काफ़ी ज़्यादा डेटा हमने स्टोर करना है तो इसके लिए हम यहाँ पे राइट लाइन को यूज़ करते हैं। तो देखिए राइट लाइन्स को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, तो P dot write lines and write lines के अंदर इसका जो यहाँ पे आर्ग्यूमेंट है वो लिस्ट के फॉर्म में होता है। तो पहला नेम हमने यहाँ पे करण लिख दिया, दूसरा हम लिख देते हैं दिया, एंड अगर हमको ये न्यू लाइन में चाहिए तो स्लैश एन भी हमने यहाँ पे साथ में लगाना है। तो जो नेक्स्ट स्ट्रिंग है इसको हम बना लेते हैं, फॉर एग्जांपल सूरज हमने यहाँ पे लिख दिया और इसमें भी चलिए स्लैश एन हम कर देते हैं, और एक और नेम हम इसमें लिख लेते हैं, फॉर एग्जांपल मैं इसमें दीपक लिख देता हूँ, तो नेक्स्ट नेम हमारा यहाँ पे दीपक होगा। आप चाहें तो यहाँ पे वेरिएबल भी ले सकते हैं, देन उस वेरिएबल को आप यहाँ पे स्टोर करेंगे। तो देखिए सिंपल सा है, हमने राइट की मदद से यहाँ पे लिखा आपका सिंगल लाइन, यानी कि एक ही बार में अगर स्ट्रिंग लेनी हो और अगर मल्टीपल स्ट्रिंग्स हमने देनी हो तो हम एक लिस्ट के अंदर यहाँ पे देंगे, जहाँ पे हर एक आपका जो स्ट्रिंग है वो लिस्ट का एक एलिमेंट होता है। तो देखिए इसको हम एग्जीक्यूट करते हैं, तो सिंपल सा फाइल हमारी एग्जीक्यूट हो गई। तो बैक एंड पे हम देखते हैं कि फाइल में हमारा क्या क्या स्टोर हुआ है। तो देखिए great day, great day today, Karan, Diya, Suraj and Deepak. और ये इस वजह से आया क्योंकि जो हमारा मोड है वो अभी भी अपेंड है, यानी कि फाइल से कुछ भी डेटा आपका डिलीट नहीं होगा और इसके बदले अगर कोई नया डेटा आप इसमें स्टोर करते हैं तो वो भी आपका स्टोर हो जाएगा। तो आई होप आपको बेसिक ऑपरेशन यहाँ पे राइटिंग का समझ में आया होगा टेक्स्ट फाइल के अंदर। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 29। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 30, जहाँ पे हम देखेंगे कि हम रीडिंग ऑपरेशन किस तरीके से परफॉर्म करते हैं आपका टेक्स्ट फाइल के अंदर, वीडियो नंबर 30।